रवी की फसल कटते ही किसान तुरत ही गर्मी के दिनों बोई जाने वाली ग्रीस मकालीन मूं की बोनी कर देते हैं ऐसे में बीज उपचार सहित सही ढंसे बोनी के लिए खेत नहीं बन पाने के कारण आप एक्षित पैदावार प्राप्त नहीं हो पाती और किसान हतास होने इफको बाजार केंद सतना से आज हम बात कर रहे हैं ग्रीस मकालीन मूं की बुवाई करने के लिए सर प्रथम सभी किसान भायों से मेरे निवेदन है कि सबसे पहले तो नर्वाही जो रभी गेहों की फसल की जो बच्चे उसे जलाएं नहीं उसे बायो डिकंपोजर की एक इसकाबेटर मिट्टी पलाट हल से उसे पूरे ख्यात में फैला दें जिससे कि वह जिससे कि वह मिट्टी की उर्वरा सक्ति को बढ़ाने में सहायक हो जाएगी दूसरा आप ग्रीस मकालीन मूं को बोने के लिए हाइबर्ड वीजों का परयोग करें हाइबर्ड वीज अत् केंदर पर जा करके को केंदर पर जाके सस्ता सुन्दा टिकाओ राइजोवियम कल्चर है या कि आप देख रहें नैनो डियेपी है नैनो डियेपी पांच एमेल प्रती किलो ग्राम बीज में डाल करके उपचारित कर करके और आप बीज बवाई कर दें उस बवाई करने के बाद आप अगर देख लें कि मिट्टी में दीमक हैं गीरे हैं तो आप फिपरोनिल काटाफ हाइड्राकसाइड यह पांच किलो प्रती एकर कि दर से आप इसका मिट्टी मिला करके छिड़काओ कर दें जिससे दीमक से आपको सौलियत मिल जाएगी और आपका बीज जो है अच्छा जर्मिनेशन करेगा और पचीस से तीस किलो 35 किलो डी एपी का छिड़काओ कर दें चूंकि रवी की फसल में हम अद्धिक उरवरग दिये होते हैं खेत में तो हमें कम उरवरग की यहां पर आऊ सकता होती है मुंग की फसल में दूसरा यह एक दो से ढ़ाई महीने जिस तमें किसान खेती कम करता है उस टाइम एक आवक का एक उत्पादन का अच्छा जरिया भी हो जाता है मुंग और मुंग की आप किसी भी मंडी में ले जाकर के 7,75, 108,000 के कारीव इसमें प्रदी कुंटल आप इसमें कमा भी सकते हैं और बहुत ही कम लागत में अच्छा उत्पादन पराप्त कर सकते हैं हाइबर्ड वीजों का इस्तवाल करें हाइबर्ड वीजें 25 से डिगरी से 40 डिगरी तक टमपरेचर से में झामता होती है और 10 किलो प्रती एकड की दर से बुवाई के टाइम पे हम सागरिका का इस्तमाल करें चुकि सागरिका में 16 पोसकता सूसमाता पे उपस्तित होते हैं